Hello students, कैसे हैं आप? बच्चों, human health and disease chapter के बिल्कुल एंड पार्ट पर अब हम आ चुके हैं। हमने इस चैप्टर में human health and disease chapter में हेल्थ के बारे में बात की, डिफरेंट टाइप की डिजीजेस के बारे में बात की, हमने वायरल डिजीजेस की बात की, बैक्टीरियल डिजीजेस की बात की, हेलमिंथ डिजीजेस की बात की, प्रोटोजोअन डिजीजेस की बात की, फंगल इन्फेक्शंस की बात की, और उसके बाद हमने इसी चैप्टर का दूसरा सेक्शन स्टार्ट किया जिसमें हमने बात की थी इम्यूनिटी के बारे में, जिसके अंदर हमने बात की first line of defence, second line of defence, third line of defence, innate immunity. हमने एक्वायर्ड इम्यूनिटी की बात की जिसमें हमने mode of action of macrophages देखा, mode of action of B lymphocyte देखा, mode of action of T lymphocyte देखा। और सारी बातें कंप्लीट करने के बाद हमने लास्ट लेक्चर में इम्यूनोडेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स की बात की, एड्स के बारे में बात की, SCID severe combined immunodeficiency की बात की, और हमने ऑटो इम्यूनिटी और एलर्जी या हाइपर सेंसिटिविटी क्या है उसके बारे में भी बात की। और आज के लेक्चर में हम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं, वो है cancer. आज हम cancer के बारे में बात करने वाले हैं। cancer वर्ड जो है वो क्रैब से आया है। क्रैब आप सभी जानते हैं, केकड़े को बोला जाता है। क्रैब का ज़ूलॉजिकल नेम जो है वो cancer है, और जिस तरह से क्रैब अपनी पकड़ बनाता है किसी चीज पर, उसी तरह से cancer वर्ड को उसी जगह से लिया गया है। cancer एक बहुत ही ड्रेडेड डिजीज है, लेकिन याद रखें अगर प्रॉपर टाइम से इसका डायग्नोसिस हो जाए तो इससे बचा जा सकता है। और इसलिए cancer होने से घबराने से ज़्यादा अच्छा है कि जल्दी से ट्रीटमेंट लेना शुरुआत की जाए। Never give up hope. This symbol, this red ribbon, अगर रेड रिबन हो तो ये सिंबल हो जाता है एड्स का, बट अगर पिंक कलर का रिबन है, अगर पिंक कलर का रिबन है तो ये अवेयरनेस के लिए है against breast cancer. Breast cancer awareness के लिए इस तरह का स्लोगन बनाया गया है, तो नेवर गिव अप होप रखें। शुरुआत करते हैं इस ड्रीडेड डिजीज की जो आपके NEET पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, cancer. cancer की शुरुआत अगर की जाए तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि cancer में होता क्या है, फिर आगे की बात करेंगे बच्चों। Cancer is characterized by uncontrolled multiplication of abnormal cells in the body. Uncontrolled multiplication of abnormal cells in the body. इस बात को पहले समझते हैं बच्चों।
पहले मैं इस वाले डायग्राम को समझाता हूं, फिर उसके बाद ऊपर वाली बात पढ़ेंगे। एक्चुअली होता क्या है कि हमारे सेल्स में कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी होती है। कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि हमारी एक सेल जो होती है वो अपने आसपास वाली सेल्स की अनकंट्रोल ग्रोथ को रेगुलेट करती है, इनहिबिट करती है। मतलब ये जो सेल डिवीजन है वो highly control and regulated process है। मतलब किसी भी सेल को डिवीजन करना है तो उसके आसपास वाली सेल उसका डिवीजन बहुत ज़्यादा ना हो, उसको कंट्रोल करती है। तो देखिए, ये अगर हम बात करें कि नॉर्मल सेल में लो डेंसिटी और हाई डेंसिटी आप देख सकते हैं। इस कंडीशन में यहाँ पर एक सेल दो सेल्स के बीच में एक केमिकल है ई कैडेरिन जो अटैच करने में, बाइंडिंग करने में हेल्प कर रहा है, और ये इंटीग्रिन नीचे अगर हम बात करें एक मेम्ब्रेन है वो भी अटैच कर रही है, ठीक है। लेकिन साथ में कैडेरिन जो ये प्रोडक्ट है ये सेल सेल एडिशन में हेल्प करता है और एक सेल दूसरे सेल के से कॉन्टैक्ट में रहती है। तो ये दिख रहा है contact inhibition monolayer of normal cell, एक नॉर्मल सेल की मोनोलेयर दिख रही है आपको, ठीक है। तो इनमें कितना डिवीजन होना है कितना नहीं होना, जैसे सेल पे डिवीजन हो रहा है देख रहे हैं आप, ये डिवीजन जो होना है, ये डिवीजन होने के बाद सेल्स का नंबर बढ़ गया, ये आसपास वाली सेल्स ने कंट्रोल किया है, इसकी अनकंट्रोल ग्रोथ नहीं होने दी है। लेकिन अगर लॉस ऑफ ई कैडेरिन हो जाए या फिर म्यूटेशन हो जाए इस ई कैडेरिन प्रोटीन की वजह से ही सब कुछ पॉसिबल हो पा रहा है। तो अगर ऐसा हो जाए कि म्यूटेशन की वजह से या ई कैडेरिन का लॉस हो जाए किसी कार्सिनोजन को यूज करने की वजह से, carcinogen is a cancer producing agent, आपको आगे उसकी लिस्ट बताई जाएगी। तो अगर किसी cancer कॉजिंग एजेंट को यूज करने की वजह से सेल कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी शो ना कर पाए, मतलब उसके अंदर ई कैडेरिन ना रहे या म्यूटेशन हो जाए या लॉस ऑफ ई कैडेरिन हो जाए। देखिए यहां पर कैडेरिन था, अब यहां पर कैडेरिन नहीं रहा, लॉस ऑफ ई कैडेरिन हो गया, या फिर हम सीधा सीधा बोले यहां पर म्यूटेशन हो गया। तो अगर ऐसा हो जाए तो उस कंडीशन में loss of contact inhibition, cell अपने आसपास वाली सेल की ग्रोथ पर, उस पर डिवीजन्स पे कंट्रोल नहीं कर पाती और सेल्स में रैपिड डिवीजन होने लगते हैं and cells grow on top of each other, एक दूसरे के ऊपर इस तरह से ग्रो करने लगती है। This disrupted cell cell adhesion and this uncontrolled division is form a mass of cell called neoplasm. This is a mass of cell, this is a mass of cell, this is a tumor. This mass of cell is called neoplasm and neoplasm is a cancerous tumor. तो कुल मिला के आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि cancer का सबसे बेसिक कंसेप्ट क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों को, कि इसके आगे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी आएंगी जो फैक्चुअल होंगी, इसलिए आपको बहुत बेसिक बात याद रखनी चाहिए कि cancer में होता क्या है कि एक नॉर्मल सेल अपने आसपास वाली सेल्स की डिवीजन पे कंट्रोल करती है, उसे रेगुलेट करती है, उसके लिए वो कैडरिन प्रोटीन सिक्रेट करती है। एंड ये प्रॉपर्टी जो है जिसकी हेल्प से एक सेल दूसरी सेल पे कंट्रोल कर रही है, इस प्रॉपर्टी को कॉन्टैक्ट इनिबिशन की प्रॉपर्टी बोलते हैं। लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि बाय म्यूटेशन ये कॉन्टैक्ट इनिबिशन की प्रॉपर्टी शो ना कर पाए सेल, जो कैडरिन की हेल्प से होता है, तो बाय म्यूटेशन या लॉस ऑफ कैडरिन ऐसा हो जाए कि अब सेल कॉन्टैक्ट इनिबिशन की प्रॉपर्टी शो ना कर पाए, तो अपने आसपास वाली सेल्स की ग्रोथ को भी कंट्रोल, उसके डिवीजन को भी कंट्रोल नहीं कर पाएगी, और अगर नहीं कर पाएगी तो उस कंडीशन में अनकंट्रोल्ड डिवीजन होंगे। These uncontrolled divisions are called cancer, जिसकी वजह से मास ऑफ सेल बनेगा जो है कैंसरस tumor. तो अब पढ़ते हैं बच्चों, cancer is characterized by the uncontrolled multiplication of abnormal cells in the body. The spread of cancerous cells to distinct sites via blood is termed metastasis. इसके एक जगह से दूसरी जगह फैलने के प्रोसेस को metastasis कहते हैं। आगे मैं आपको metastasis वापस आगे से बताऊंगा डिटेल में। Normally cells show a property called contact inhibition, by virtue of which contact with each other cells inhibit their uncontrolled growth, but cancer cells have lost this property. अभी आपको यही समझाया गया। और अगर cancer cell ये प्रॉपर्टी शो नहीं कर पाती तो उस कंडीशन में वो अपने आसपास वाली सेल्स की ग्रोथ को भी कंट्रोल नहीं कर पाती और उनमें अनकंट्रोल्ड डिवीजन होने लगते हैं, जिसी को बोलते हैं नियोप्लाज्म कैंसरस tumor. आप इस सेक्शन की स्लाइड के अंदर आप देख सकते हैं, this is a normal cell और ये है cancer. cancer के केस में किसी पर्टिकुलर पार्ट की पिक्चर, आप नॉर्मल केस में इस पर्टिकुलर पार्ट की पिक्चर कुछ ऐसी दिखती है और cancer के केस में यहाँ पर अनकंट्रोल्ड डिवीजन होने की वजह से पिक्चर कुछ ऐसी दिखने लगती है। आपको अगर ये पिक्चर अभी भी क्लियर नहीं हो रही है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके बारे में। अब आप देख सकते हैं normal and cancer cell structure. ये एक नॉर्मल सेल है और ये कैंसरस सेल है। क्या डिफरेंस है देखते हैं। इसमें भी साइटोप्लाज्म दिख रहा है, यहाँ भी साइटोप्लाज्म दिख रहा है, यहाँ भी न्यूक्लियस है, यहाँ भी न्यूक्लियस है, इनके पास भी न्यूक्लियोलस है, इसके पास भी न्यूक्लियोलस है, दोनों के पास क्रोमेटिन है। ठीक है, अब आगे बात करते हैं कि दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है। याद रखना, नॉर्मल सेल में साइटोप्लाज्म ज़्यादा होता है, कैंसरस सेल के अंदर साइटोप्लाज्म कंपैरेटिवली कम होता है। नॉर्मल सेल में सिंगल न्यूक्लियस होता है, cancer cell में मल्टीपल न्यूक्लियस हो जाते हैं, न्यूक्लियस का नंबर बहुत ज़्यादा हो जाता है। नॉर्मल सेल के अंदर सिंगल न्यूक्लियोलस होता है और cancer cell में न्यूक्लियोलस या न्यूक्लियोलाई भी मल्टीपल और बहुत बड़ी बड़ी होती हैं। यहाँ पर क्रोमेटिन फाइन होते हैं और यहाँ पर बहुत ही कोर्स होते हैं, बहुत ही डेंस होते हैं क्रोमेटिन। तो ये कुछ डिफरेंस होते हैं normal cell and cancerous cell में। अब बात आती है कि what is oncology. एक वर्ड और आपको याद रखना चाहिए, oncology is a study of cancer. Cancer की स्टडी को बोलते हैं हम oncology. ठीक है, अब टाइप्स ऑफ cancer की बात करते हैं पहले, फिर मैं आपको डिफरेंट और टाइप के cancer बताऊंगा। कार्सिनोमा, Carcinoma is a cancer of epithelial cells. Epithelial cells का cancer जो होता है उसको हम बोलते हैं कार्सिनोमा। और जैसे स्किन का, टिश्यू लाइनिंग का, इनका cancer जो होगा उसको कार्सिनोमा बोला जाएगा। मोस्टली कैंसर्स जैसे breast cancer, stomach cancer, lung cancer, prostate cancer, colon cancer etcetera, बहुत सारे कैंसर्स ऐसे हैं जो मोस्टली कैसे होते हैं, कार्सिनोमा होते हैं। मतलब सीधा सीधा बोला जाए कि एपिथेलियल सेल्स के cancer को बोला जाता है कार्सिनोमा। मेलेनोमा की अगर हम बात करें तो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग सेल्स का cancer जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मेलेनोमा। लिम्फेटिक टिश्यूज का cancer है लिम्फोमा। बोन का, मसल का, फैट का, कुल मिला के बोले कनेक्टिव टिश्यू का cancer है सार्कोमा। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है, बहुत कम देखने को मिलता है। ठीक है, ल्यूकेमिया ब्लड cancer को बोला जाता है या बोन मैरो के cancer को बोला जाता है क्या, ल्यूकेमिया। तो ये कुछ कॉमन टाइप के cancer है। कौन कौन से cancer की बात की हमने? कार्सिनोमा, एक हमने बात की मेलानोमा, एक होता है लिम्फोमा, एक होता है सार्कोमा और एक होता है ल्यूकेमिया। और भी कुछ तरह के cancer हैं, अगर आप और भी कुछ तरह के cancer देखना चाहें तो लिस्ट देखिए। मेलेनोमा भी मैंने आपको बता ही दिया, cancer of pigmented cells of the skin is called melanoma. ठीक है, एक होता है adenoma. Adenoma is a cancer of glands, glands के cancer को बोला जाता है क्या, एडिनोमा। ठीक है, मस्कुलर टिश्यू का cancer हो जाएगा मायोमा। मस्कुलर टिश्यू का cancer सार्कोमा में ही आता है, जिसको हम मायोमा बोलते हैं। लिम्फेटिक टिश्यू का cancer भी बता ही दिया आपको, lymphoma. And cancer of glial cells of CNS is called glioma. अब इस बात को समझिएगा ग्लियोमा, क्योंकि अगर हम न्यूरॉन की बात करें तो न्यूरॉन में पावर ऑफ रीजनरेशन एब्सेंट होती है या बहुत ही कम होती है। पावर ऑफ रीजनरेशन जो है बहुत ही कम होती है, या फिर हम सीधा सीधा बोलें क्या होती है, एब्सेंट होती है। तो क्या किसी सेल के अंदर पावर ऑफ रीजनरेशन एब्सेंट है तो क्या कभी उसमें cancer डेवलप हो पाएगा? तो उसमें कभी cancer भी डेवलप होता है या नहीं होता? नहीं होता। तो फिर what is brain tumour? क्या है ब्रेन tumor? फिर ब्रेन tumor वर्ड जो आता है वो क्या है? अगर हम बोलें कि सर अगर न्यूरॉन में कभी cancer डेवलप नहीं होता क्योंकि न्यूरॉन के अंदर पावर ऑफ रीजनरेशन प्रेजेंट नहीं होती, उनमें कभी cancer नहीं होता, तो what is brain tumour? Brain tumour is glioma, is a cancer of supporting cells of neurons, cancer of neuroglial cells. Cancer of neuroglial cells जो होती हैं, उन न्यूरोग्लियल सेल्स जो वैसे तो बहुत ज़्यादा होती हैं, more than 50% of nervous tissue होती हैं, लेकिन वो न्यूरॉन नहीं है, न्यूरॉन की सपोर्टिंग सेल्स, इनको हम न्यूरोग्लियल सेल्स कहते हैं। उन न्यूरोग्लियल सेल्स के cancer को ग्लियोमा कहते हैं। And glioma is a brain tumour. कभी भी न्यूरॉन में cancer डेवलप नहीं हो सकता क्योंकि उनमें पावर ऑफ रीजनरेशन क्या होती है बच्चों, एब्सेंट होती है। ठीक है, तो अभी हमने क्या बात की है, अभी हमें बहुत सारी बात करनी है बच्चों cancer के बारे में, इसलिए मैं बहुत ही रिलैक्स लेवल पे अभी आपको लेके चल रहा हूँ। हमने बात की है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ के काफ़ी एंड पार्ट पे पहुंच चुके हैं, जिसमें हम बात कर रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की जिसका नाम है cancer. cancer के बारे में हमने बात की, cancer के बारे में आपको बताया गया कि नॉर्मल सेल कैंसरस सेल कैसी होती है, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी क्या है और by mutation cells contact inhibition की प्रॉपर्टी क्यों नहीं शो कर पा रही है और उससे क्या फर्क पड़ रहा है।
ठीक है। फिर हमने एक नॉर्मल सेल और cancer सेल्स में डिफरेंस देखे कि नॉर्मल सेल और cancer cell में क्या क्या डिफरेंस होते हैं, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस और क्रोमेटिन के अकॉर्डिंग। फिर हमने टाइप ऑफ cancer की बात की तो हमारे सामने कुछ मेजर cancer देखने को मिले, carcinoma, melanoma, lymphoma, sarcoma, leukaemia is a blood cancer. और उसके बाद आपको कुछ अदर टाइप के कैंसर्स भी बताया गया और बताया गया कि brain tumour is a not a cancer of neuron, is a cancer of neuroglial cells. यहाँ तक की बात करने के बाद अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ tumor. अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या बात की, वापस देखिए। मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि mass of cells present form in case of cancer is called neoplasm, और इस नियोप्लाज्म जो मास ऑफ सेल बनता है उस तरह की tumor जिसके अंदर metastasis की फैलने की प्रॉपर्टी होती है उसको हम बोलते हैं malignant tumour. लेकिन tumor कौन कौन सी होती है, वो होती है, एक होती है बेनाइन और एक होती है मैलिग्नेंट। तो सबसे पहले तो बेनाइन और malignant tumour की बात करते हैं, समझिएगा बच्चों। सबसे पहले अगर हम बात करें benign tumour, benign tumour नाम से ही समझ में आता है, ऐसी tumor जो लोकलाइज्ड हो, ऐसी tumor हो जो क्या हो, लोकलाइज्ड हो, जो फैले ना, जिसमें metastasis की प्रॉपर्टी ना हो, और अगर metastasis की प्रॉपर्टी ना हो तो वो कैंसरस भी नहीं होगी। तो सिंपल सी बात है, देखिए क्या लिखा है, benign is a not cancer, not cancer. Benign tumour cells grow only locally, केवल उसी जगह पे ग्रो करती है, can not spread by invasion और metastasis की प्रॉपर्टी शो नहीं करती। जहां पर वो tumor बनी है केवल उसी जगह पर रहती है, उसी लोकलाइज्ड प्लेस पे वो थोड़ा बहुत पेन और इस तरह के सेंसेशन आ सकते हैं, लेकिन वो कैंसरस नहीं है, उसमें metastasis नहीं होती। They are often surrounded by a protective sac, इसका मतलब कैप्सुलेटेड होती है, सैक से कवर होती है। A mechanism performed by your immune system, ये एक इम्यून सिस्टम का मैकेनिज्म है जिसमें आपका इम्यून सिस्टम कुछ सेल्स की बोल सकते हैं कि एक tumor जैसी स्ट्रक्चर बनाया था, लेकिन वो कैंसरस नहीं है। That segregate it from the rest of your body and enable it to be easily removed. Clear? अब हम बात करते हैं benign tumour कैप्सुलेटेड होती है, कैप्सुलेटेड होती है, नॉन इन्वेजिव होती है, नॉन कैंसरस होती है, स्लो ग्रोइंग करती है, ग्रो भी स्लो करती है। तो ऐसी tumor जो स्लो ग्रोइंग है, कैप्सुलेटेड है, नॉन इन्वेजिव है, नॉन कैंसरस है, उसको हम बोलते हैं benign tumour. लेकिन ऐसी tumor जो कैंसरस है उसको हम बोलते हैं malignant tumour, जो नेबरिंग टिश्यूज को इन्वेड करती है, ब्लड वेसल्स में एंटर कर जाती है और हम बोल सकते हैं कि metastasis to different side, metastasize का मतलब metastasis करती है, जा सकती है एक जगह से दूसरी जगह, मतलब they may not have symptoms initially and the first indication that something is not right may be the detection of a painless lump. तो पहले तो एक लंप भी ऐसा ही मिलता है स्किन में जिसमें पेनलेस होता है, तो पेनलेस लंप को देखकर हमें ऐसा लगता है कि यहाँ पर इसमें कोई पेन नहीं हो रहा है, लेकिन वो हो सकती है एक malignant tumour. Malignant tumour, इसका मतलब आपको एक बात याद रख लेनी चाहिए कि cancer के केस में benign tumour नहीं बनती, benign tumour भी बॉडी में बनती है, वो लोकलाइज होती है, कैप्सुलेटेड होती है, स्लो ग्रोइंग होती है, नॉन इन्वेसिव होती है, नॉन कैंसरस होती है। लेकिन cancer के केस में जो नियोप्लाज्म बनता है वो नियोप्लाज्म जो होता है वो एक तरह की malignant tumour है, वो कैंसरस tumor है जो नेबरिंग सेल्स को इन्वेड कर सकती है, ब्लड वेसल्स में एंटर कर सकती है। इसका मतलब सीधा सीधा एक जगह से दूसरी जगह स्प्रेड कर सकती है, metastasis कर सकती है। इसका मतलब इस तरह की tumor कैंसरस होती है, ये इन्वेसिव एंड इन्फिल्ट्रेट होती है, ये फास्ट ग्रोइंग होती है, ये नॉन कैप्सुलेटेड होती है और इसमें मेटास्टेसाइज या metastasis की प्रॉपर्टी प्रेजेंट होती है। इस तरह की tumor को बोला जाता है मैलिग्नेंट। तो आपको टाइप्स ऑफ tumor में बेनाइन एंड malignant tumour के बारे में बताया गया, अच्छे से याद रखें। Benign tumour is a non cancerous tumour while malignant tumour is a cancerous tumour. Malignant tumour कैसी होती है बच्चों? कैंसरस tumor होती है, याद रखेंगे इस बात को। चलिए, अब मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बोला था कि किसी कार्सिनोजन की वजह से ऐसा हो सकता है कि म्यूटेशन हो जाए और म्यूटेशन होने की वजह से क्या हो जाए, आपके cancer या नियोप्लाज्म डेवलप हो जाए। इस बात को एक तरह से और समझाता हूं। एक्चुअली क्या है, हमारी सेल्स के अंदर एक न्यूक्लियस में एक जीन होती है जिसका नाम होता है प्रोटो ऑन्कोजीन। कौन सी जीन होती है? Proto oncogene. मैंने अभी थोड़ी देर पहले oncology is a study of cancer, तो प्रोटो ऑन्कोजीन प्रेजेंट होती है। ये एक नॉर्मल सेल है बच्चों, एक नॉर्मल सेल के पास प्रोटो ऑन्कोजीन है। अगर किसी कार्सिनोजन के इफेक्ट से, किसी भी कार्सिनोजन के इफेक्ट से ऐसा हो जाए कि इस प्रोटो ऑन्कोजीन का ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए, क्या हो जाए? ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए। समझिएगा, ये प्रोटो ऑन्कोजीन और अब इसका हम कर रहे हैं कैसा ट्रांसफॉर्मेशन? ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए। यहां पर प्रोटो ऑन्कोजीन में क्या हो गया? म्यूटेशन, कार्सिनोजन की वजह से हो गया म्यूटेशन, और उस म्यूटेशन की वजह से क्या हो गया है बच्चों? उस म्यूटेशन की वजह से अगर हम बोले प्रोटो ऑन्कोजीन कन्वर्ट हो गई है ऑन्कोजीन में। अगर ऑन्कोजीन में कन्वर्ट हो गई है तो अब ये सेल कॉन्टैक्ट इनिबिशन की प्रॉपर्टी शो नहीं कर पाएगी। अगर कॉन्टैक्ट इनिबिशन की प्रॉपर्टी शो नहीं कर पाएगी तो ये अपने सराउंडिंग सेल्स की ग्रोथ पे कंट्रोल नहीं कर पाएगी, और सराउंडिंग सेल्स की ग्रोथ पे कंट्रोल नहीं कर पाएगी तो उस कंडीशन में मास ऑफ सेल बनेगा। देखिएगा मास ऑफ सेल कैसा बनेगा, इस तरह से सेल्स के अंदर अनकंट्रोल्ड डिवीजन होंगे, मास ऑफ सेल बनेगा, and this mass of cell is called neoplasm. क्या बोलेंगे? नियोप्लाज्म। और नियोप्लाज्म ही क्या है? cancer, कैंसरस tumor. कैसी tumor बन जाएगी बच्चों? कैंसरस tumor का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसका मतलब हमें कुल मिला के बात ये समझ में आती है कि हमारी प्रोटो ऑन्कोजेनिक प्रोटो ऑन्कोजीन का ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन करवा देते हैं कुछ chemicals. These chemicals which produce mutation in our body and produce cancers are called carcinogens. तो क्या कार्सिनोजेंस की एक कॉमन लिस्ट देखी जाए तो चलिए देखते हैं कार्सिनोजेंस कौन कौन से हैं, इनकी लिस्ट देखते हैं। कार्सिनोजेंस सूट, सबसे पहले पॉल्यूटेंट में सूट जो है, जिसकी वजह से बिल्कुल सूट बिल्कुल पॉल्यूटेंट है, जिसकी वजह से स्किन और लंग्स का cancer होता है। कोलतार जिसमें 3,4 बेंजोपायरिन है, जिससे भी स्किन और लंग्स का cancer होगा। सिगरेट स्मोकिंग जिसमें N-नाइट्रोसोडाइमेथाइलिन है, क्या है, N-नाइट्रोसोडाइमेथाइलिन है, सिगरेट उस स्मोकिंग से होने वाला cancer कौन सा है, लंग्स का cancer. कैडमियम ऑक्साइड करता है प्रोस्टेट ग्लैंड का cancer. एफ्लाटॉक्सिन जो एक मोल्ड मेटाबोलाइट है एफ्लाटॉक्सिन, उससे होता है लिवर का cancer. मस्टर्ड गैस से होता है लंग्स का cancer. Nickel and chromium compounds करते हैं लंग्स का cancer. एस्बेस्टॉस जो है, जो माइल में वर्क करते हैं ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर जिनसे होते हैं, उसमें एस्बेस्टॉस से लंग्स का cancer भी होता है। डाईएथाइल स्टिलबेस्ट्रॉल DES से वेजाइना का cancer होता है। वाइनल क्लोराइड से होता है लिवर का cancer. तो ये कुछ कॉमन कार्सिनोजेंस हैं और वो कौन कौन से पार्ट का cancer करते हैं ये आपको बताया गया। बच्चों ये तो आपको याद रखना ही होगा, इसमें मैं आपकी ज़्यादा हेल्प नहीं कर पाऊंगा। फिर भी हमने अब तक क्या क्या पढ़ा इस बात को देखते हैं बच्चों। हमने अब तक बात की है what is cancer, normal cell cancer cell आपको दिखाई गई, आपको बताया गया कि सेल्स में कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी का क्या मतलब होता है और cancer के सेल्स में सेल्स कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी क्यों लॉस कर देती है और कर देती है तो क्या होता है। फिर आपको बताया गया एक नॉर्मल सेल cancer cell में क्या डिफरेंस है। फिर हमने देखे types of cancer, different type के cancer के बाद कुछ अदर टाइप ऑफ cancer की बात की कि ब्रेन tumor क्या है ये बताया गया। टाइप्स ऑफ tumor जब हमारे सामने आए तो हमने benign tumour और malignant tumour की बात की। What is neoplasm ये आपको बताया गया, कैसे प्रोटो ऑन्कोजीन का ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन करने में या इस तरह के म्यूटेशन में कार्सिनोजेंस का रोल है। कार्सिनोजेंस की बात आई तो हमने कार्सिनोजेंस के कुछ देखे कॉमन कार्सिनोजेंस और टारगेट टिश्यू कौन कौन से पे वो इफेक्ट करते हैं उसकी बात की। अब हम बात करते हैं कि अगर किसी पर्सन को cancer हो जाता है तो उसको कॉमन सिम्टम्स कौन कौन से देखने को मिलते हैं। बात करते हैं सिम्टम्स ऑफ cancer. सबसे पहले तो आप इस डायग्राम को देखिए, ये लंग्स हैं। आप डायग्राम में इन दोनों तरह के लंग्स को देखकर पहचान सकते हैं कि ये एक नॉर्मल लंग है और ये एक कैंसरस लंग है। ये कैंसरस केस है। तो cancer के केस में, सिगरेट स्मोकिंग के केस में लंग्स में cancer डेवलप हो तो लंग्स कुछ इस तरह के दिख सकते हैं और नॉर्मल लंग्स की पिक्चर कुछ ऐसी होती है। ये एक पर्सन है जिसे ओरल cancer हुआ है, इस तरह के cancer को बोला जाएगा ओरल cancer. इंडिया में ओरल cancer सबसे कॉमन है बच्चों। पूरे अगर मैं आपको इन जनरल एक बात बताऊं कि वर्ल्ड में मैन में सबसे कॉमन है ठीक है, वर्ल्ड में मैन में सबसे ज़्यादा कॉमन जो है या मेल में सबसे ज़्यादा कॉमन जो है वो है लंग cancer, स्मोकिंग की वजह से, ठीक है। और वर्ल्ड में फीमेल के अंदर सबसे ज़्यादा cancer कोई है कॉमन तो वो है ब्रेस्ट cancer. मैंने भी आपको बताया था कि पिंक कलर के रिबन को ब्रेस्ट cancer अवेयरनेस के लिए यूज़ किया गया एज ए स्लोगन। इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में मेल में सबसे कॉमन है, अभी अभी यही तो बात शुरुआत की हमने, ओरल cancer, टोबैको च्यूइंग से होता है। और इंडिया में फीमेल में सबसे ज़्यादा मिलने वाला cancer है वो है नेक ऑफ यूट्रस का cancer, जिसको हम सीधा सीधा बोले सर्वाइकल cancer. यूट्रस की नेक जिसको हम सर्विक्स बोलते हैं, उसका cancer सबसे कॉमन है इंडिया में फीमेल में, सर्वाइकल cancer. सही बात है बच्चों। तो ये आप देख सकते हैं इस पर्सन में छोटा सा एक लंप बना, ये पेनलेस लंप बनता है पहले, and this painless lump is a cancerous lump, और जिसमें metastasis की प्रॉपर्टी प्रेजेंट होगी, तो ये ओरल cancer है। ये क्या है? ओरल cancer, ठीक है। तो आपको कुछ कैंसर्स की पिक्चर्स दिखाई गई आपको, ये पिक्चर्स थोड़ी सी आपको परेशान कर सकती है, देखने में अजीब सा हो सकता है, लेकिन बच्चों आपको इन सब से डील करना है, क्योंकि आप सबको डॉक्टर बनना है और डॉक्टर बनने के बाद आपको इन सभी प्रॉब्लम्स को हील करना है, इन सभी प्रॉब्लम्स को हमेशा टैकल करना है और आपको इनसे बचना नहीं है, इनसे आपको घिन नहीं आनी चाहिए। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अरे ये क्या चीज़ है, ऐसी चीज़ मुझे देखकर अजीब लगता है, ऐसा अजीब लगता है। तो बच्चों डॉक्टर बन के तो आपको यही चीज़ डील करनी है और आप अभी से इस चीज़ की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। सिम्टम्स ऑफ cancer की बात करते हैं बच्चों, एक और टॉपिक की बात करते हैं, what is symptoms of cancer. Symptoms of cancer में rapid weight loss without apparent cause, बिना किसी कॉज के ही वेट लॉस होने लगता है। A scab or sore of ulcer that fail to heal within 3 week, एक घाव बन जाता है जो 3 वीक तक भी ठीक नहीं होता। ए ब्लेमिश और मोल that enlarge, bleeds और इचेस, एक घाव बनता है जिसमें ईचिंग होती है, ब्लीडिंग होती है। सीवियर रिकरेंट हेडेक, हेडेक होता है। डिफिकल्टी इन स्वेलोइंग, निगलने में किसी चीज़ को प्रॉब्लम आती है, ठीक है, गड़गड़ाहट आती है आवाज़ में। Coughing of blood sputum, blood sputum आने लगता है। परसिस्टेंट एब्डोमिनल पेन होता है। Change in shape and size of testis की साइज और शेप चेंज होने लगती है। अलग अलग टाइप के cancer में अलग अलग तरह के सिम्टम्स को एक साथ लिखा गया है बच्चों। ब्लड इन यूरिन, यूरिन में ब्लड आता है विद नो पेन और यूरिनेशन, ये प्रोस्टेट cancer के केस में हो सकता है। Change in bowel habits and lump और change in breast shape, breast के शेप में भी चेंज आने लगता है, लंप बनने लगता है। तो ये जितने भी तरह के कैंसर्स आप देख रहे हैं, ये जितने भी तरह के कैंसर्स हम देख रहे हैं, ये सारे के सारे cancer जो है वो cancer के सिम्टम्स है, कॉमन सिम्टम्स है। और भी बहुत सारे सिम्टम्स आ सकते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है अलग अलग टाइप के cancer पे। और बात करते हैं बच्चों cancer से रिलेटेड। अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट की बात करते हैं, वो है metastasis. metastasis का मतलब होता है cancer का फैलना। cancer का फैलना क्या बच्चों मतलब cancer एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाता है, इस चीज़ को देखिए एक बार समझते हैं। आप देख सकते हैं कि ये ये लिखा है एक्विजिशन और इन्वेजिव फेनोटाइप, देख सकते हैं यहाँ पर physical translocation from primary tumour to distant organ and colonization, दो चीज़ें बताई गई है। अच्छे से समझना शुरू कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं और डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर डिफरेंशिएटेड cancer सेल्स दिख रही हैं आपको। हमने बोला कि किसी पार्ट में cancer हुआ, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी शो नहीं कर पाई सेल्स, और आसपास की सेल्स में लंप ऑफ सेल बन गया, मास ऑफ सेल नियोप्लाज्म बन चुका है। ये है डिफरेंशिएटेड cancer सेल्स, ये दिख रही cancer. फिर क्या होगा बच्चों, ये जो cancer सेल्स है ब्लड में आएंगी, ट्रांजिशनिंग cancer cell, ट्रांजिशनिंग क्या हो रहा है देखो, cancer सेल्स बाहर आ रही हैं। cancer स्टेम सेल, ये cancer स्टेम सेल्स हैं जो ब्लड में आ चुकी हैं, ब्लड के थ्रू ये किसी दूसरे पार्ट में जा रही हैं। जब किसी दूसरे पार्ट में जा रही है तो CTC transit to distant organ, CTC मतलब सर्कुलेटरी सिस्टम जो है इसे लेकर जा रहा है। फिर उसके बाद ये किसी पर्टिकुलर पार्ट में आ चुकी हैं, local invasion, cells invade into surrounding stroma, then intravasate to enter hematogenous spread. सबसे पहले तो उसी जगह पे इन्वेड किया और उसके बाद हेमेटोजेनस स्प्रेड में आ गई। फिर उसके बाद किसी और ऑर्गन में चली गई, फॉरेन टिश्यू की पैरेन्काइमा में चली गई, वहाँ पर जाके survival at a secondary site, किसी सेकेंडरी साइट पे सर्वाइव करने लगी। And adaptation and proliferation from metastasis, वहाँ पर भी क्या करने लगी, ग्रो करने लगी। इसका मतलब अगर हम बात करें कि कैंसरस सेल्स जो होती हैं वो एक जगह बनती हैं और ब्लड ट्रांसफ्यूजन से, ब्लड से के थ्रू, ब्लड सर्कुलेशन से होते हुए किसी दूसरे पार्ट में पहुंचती है, वहाँ पर जाके उन नई सेल्स के साथ कंपटीशन करती है फॉर न्यूट्रिशन, और कंपटीशन जब होता है तो उस कंडीशन में cancer सेल्स ज़्यादा होने की वजह से वो ज़्यादा न्यूट्रिशन ले लेती हैं, जिसकी वजह से जो नॉर्मल सेल्स हैं उन्हें न्यूट्रिशन या तो कम मिलता है, जिसकी वजह से वो cancer सेल्स में कन्वर्ट होने लगती है, या फिर उनमें भी म्यूटेशन होने लगते हैं। बात समझ में आती है? तो metastasis वर्ड का मतलब हमें एक बात क्लियर हो जानी चाहिए कि metastasis का मतलब होता है फैलना। कोई डिजीज़ फैल कैसे रही है, इसके स्प्रेड होने की प्रॉपर्टी को बोला जाता है metastasis. क्लियर? तो ये metastasis की हमने बात की। एक और बात करते हैं नॉर्मल सेल, नॉर्मल ब्लड और ल्यूकेमिया को देखिए। नॉर्मल ब्लड के अंदर आपको कुछ WBCs दिख रही हैं और RBCs दिख रही हैं। देखिए RBCs बहुत सारी दिख रही हैं, कुछ छोटी छोटी प्लेटलेट दिख रही हैं, और WBCs आपको कुछ दिख रही हैं, दिख रही हैं ना बच्चों, अलग अलग टाइप की WBC। लेकिन ल्यूकेमिया के केस में आप देखो WBC आपको 2 3 4 ही दिख रही है, बहुत सारी। RBC तो है ही, प्लेटलेट भी है, लेकिन WBCs का नंबर नॉर्मल से बहुत ज़्यादा हो गया है। तो अगर हम बात करें ल्यूकेमिया को क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया बोला जाता है, माइलॉइड ल्यूकेमिया।
क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया इसलिए बोला जाता है क्योंकि हमारी बोन के बोन मैरो में यहाँ पर एक तो होती है एरिथ्रोब्लास्ट और एक होती है myeloid stem cell, myeloid stem cell. अब ये माइलॉइड स्टेम सेल्स जो प्लूरिपोटेंट सेल्स है ना, इसके अंदर होता है cancer, इनमें होता है cancer and number of WBC क्या हो जाता है, इंक्रीज। WBC का नंबर क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। This is called chronic myeloid leukaemia. मतलब हमारे पास बोन मैरो में RBC भी तो बनती है, WBC तो बनती है, लेकिन केवल WBC बनाने वाली माइलॉइड स्टेम सेल्स में ही cancer डेवलप होता है, इसलिए WBC का नंबर बढ़ता है ल्यूकेमिया में, RBC का नंबर नहीं बढ़ता, याद रखिएगा बहुत ज़्यादा। तो WBC का नंबर नॉर्मल से बहुत ज़्यादा होने लगता है, this is called chronic myeloid leukaemia. और क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया में माइलॉइड स्टेम सेल्स होता है, इसलिए तो नाम क्या है देखो, क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया, CML short में बोला जाता है इसे, क्या, CML, ये क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया है, याद रखेंगे आपको। तो हमने आज क्या क्या बात कर ली है बच्चों, हमने आज cancer के बारे में बात की है, cancer क्या होता है, कैसे डेवलप होता है, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी कैसे शो नहीं कर पाती, नॉर्मल cancer सेल्स में difference, type of cancer, benign and malignant tumour, carcinogens कौन है, सिम्टम्स की बात की, metastasis की बात की। अब हम cancer डिटेक्शन एंड डायग्नोसिस की बात करते हैं बच्चों। ये टॉपिक भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों। क्यों है इंपॉर्टेंट? क्योंकि बहुत सारी टेक्निक्स ऐसी हैं जिनके बारे में हम यहाँ पर थोड़ी सी डिटेल में बात कर सकते हैं। Cancer detection is based on biopsy और histopathological studies of the tissue and blood and bone marrow test for increase cell count in case of leukaemia. बस सिंपल सी बात है, अगर कोई ल्यूकेमिया का केस है, ब्लड cancer का टेस्ट है, तो उस कंडीशन में ब्लड cancer का केस है तो उस कंडीशन में तो हम सीधा बोन मैरो टेस्ट करेंगे या ब्लड का टेस्ट करके उसमें देखेंगे कि WBC का नंबर ज़्यादा है या कम है। तो ल्यूकेमिया ब्लड cancer में तो ये ऐसे पता कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि किसी लंप बन गया है, कोई tumor बन रही है, तो उस tumor को अगर उसमें tumor में cancer है, बेनाइन है या मैलिग्नेंट है, वो नियोप्लाज्म है, इसको पता करना है तो बायोप्सी करनी पड़ेगी, हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशंस करने पड़ेंगे। तो बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन भी किए जाते हैं। और बच्चों technique like radiography, x ray को यूज़ किया जाता है, सीटी स्कैन, कंप्यूटेड टोमोग्राफी करी जाती है, MRI magnetic resonance imaging की जाती है, very useful to detect cancers of the internal organ. Internal organs का cancer पता किया जाता है इस तरह से, किस किस से, रेडियोग्राफी, सीटी स्कैन, MRI, इन सबको यूज़ करते हुए किसका cancer पता करते हैं, इंटरनल ऑर्गन्स के cancer को पता करते हैं। देख रहे हैं आप, ठीक है। और बात करते हैं बच्चों, MRI is the safest method for detection of cancer. Cancer को पता करने के लिए सबसे सेफ मेथड जो है वो है MRI।
Computer tomography use X-ray to generate a 3-dimensional image, 3D image बनती है of the internal of an object. किसी ऑब्जेक्ट की इंटरनल ऑब्जेक्ट की 3D image बनाने के लिए एक्सरेज को यूज़ किया जाता है। MRI uses strong magnetic field, 7 tesla तक का मैग्नेट यूज़ किया जाता है। Non ionizing radiation to accurate detect pathological and physiological changes in the living tissue, बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों। फिजियोलॉजिकल एंड पैथोलॉजिकल फाइंडिंग्स के लिए किया जाता है, पता करने के लिए किया जाता है MRI। और इंटरनल ऑर्गन्स की 3D image को पता करने के लिए जिन एक्सरेज को यूज़ करते हुए किया जाता है CT scan. Antibodies against cancer specific antigen are also used to detection of certain cancer. बहुत सारे cancer ऐसे हैं जिनमें एंटीजन की वजह से होता है, तो उनके लिए एंटीबॉडीज़ को यूज़ किया जाता है। एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बना तो सिंपल सी बात है कि cancer है, उस पर्टिकुलर एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बना के हम एंटीजन एंटीबॉडी एग्लूटिनेशन टेस्ट करते हैं। सीरोलॉजिकल टेस्ट भी आप इसको कह सकते हैं, उससे भी पता करते हैं। जैसे कि हर्सेप्टिन एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है जो ब्रेस्ट cancer के केस में यूज़ की जाती है। तो पर्टिकुलर एक एंटीजेनिक पार्ट है, उस एंटीजेनिक या कैंसरस पार्ट जो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बना दी, अगर एंटीजन है, cancerous cell है, तो उस कंडीशन में एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनेगा। और ये हर्सेप्टिन एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनाई गई है जो ब्रेस्ट cancer में यूज़ की जाती है, याद रखें। वैसे तो NCERT में तो गिवन नहीं है बच्चों ये बात, लेकिन बिल्कुल आगे अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछे तो आपका क्वेश्चन बन सकता है। Technique of molecular biology can be applied, ये एक बात और बताता हूं मैं आपको। हम किसी इंडिविजुअल पर्सन की जीन्स को डिटेक्ट करने के बाद हम बता सकते हैं कि उसकी पर्टिकुलर जीन जो है वो कौन से कार्सिनोजन के लिए ससेप्टिव है। इसका मतलब हम किसी पर्सन को चेक करके बता सकते हैं कि उस पर्सन के अंदर ऐसा क्या है, ऐसी क्या कौन कौन सी जीन्स है जो कार्सिनोजेंस के लिए ससेप्टेबल है। तो अगर हमने ऐसा पता किया तो हम सीधा सीधा ही पता कर सकते हैं, उस पर्सन को ये बता सकते हैं कि भाई अगर तुम्हें ये पर्टिकुलर कार्सिनोजेंस है, इससे तुम्हें cancer होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो मॉलिक्यूलर biology से हमने ये भी किया है। तो देखिए क्या लिखा है, technique of molecular biology can be applied to detect genes in individuals with inherited susceptibility to certain cancer. Identification of such genes which predispose an individual to certain cancer may be very helpful in prevention of cancer. Simple सी बात है, अगर किसी पर्सन को बोल दिया जाए कि तुम्हें स्मोकिंग से cancer होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है किसी नॉर्मल पर्सन के कंडीशन में, या तुम्हें हम बोल सकते हैं किसी पर्टिकुलर कार्सिनोजन से cancer होने के चांस ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में सीधा उसको अगर बता दिया जाए तो अपनी लाइफ में कभी वो उस चीज़ को यूज़ ही नहीं करेगा। अगर यूज़ नहीं करेगा, उसके एक्सपोजर में नहीं आएगा, तो उसको cancer होने के चांसेस भी क्या होंगे, कम होंगे, क्योंकि म्यूटेशन होने के चांसेस कम होंगे। तो ये मॉलिक्यूलर biology टेक्निक्स हैं, इनसे भी हम cancer से बच सकते हैं, प्रिवेंशन कर सकते हैं cancer का। ये cancer के डिटेक्शन एंड डायग्नोसिस की हमने बात की बच्चों, सही बात है। और बात करते हैं बच्चों, तो ये सारी बात कर ली है हमने आज। ये सारी बात करने के बाद हम और भी बात करते हैं cancer के बारे में।
चलिए बच्चों, तो अब हम बात करते हैं ट्रीटमेंट ऑफ cancer की। अब तक हमने cancer के बारे में बहुत सारी बात की, अब हम ट्रीटमेंट की बात करते हैं। फिर मैं एक बार फिर से रेडियो थेरेपी और Chemotherapy के मैकेनिज्म पे आऊँगा कि वो कैसे हेल्प करती हैं। The common approach for treatment of cancer are surgery, radiation therapy and immunotherapy. ये तीन तरह की थेरेपी दे सकते हैं, तीनों को लगभग एक साथ ही दिया जाएगा। रेडियोथेरेपी भी देंगे, इम्यूनोथेरेपी भी देंगे और सर्जरी भी कर सकते हैं। In radiotherapy tumor cells are irradiated lethally, radiation डाले जाएंगे, taking proper care of the normal tissue surrounding the tumor mass. Tumor mass के चारों तरफ जो नॉर्मल टिश्यू उनके ऊपर radiation ना जाए ऐसा ध्यान रखा जाएगा और सीधा cancer tumorous को मारा जाएगा radiation की हेल्प से। मैं आगे आपको वापस एक्सप्लेन करता हूँ। Several chemotherapeutic drugs are used to kill cancer tumor. बहुत सारे कीमोथेरेपिक ड्रग्स भी, केमिकल्स भी हैं जो मारते हैं। Some of these are specific for particular tumors. Majority of drugs have side effect like hair loss, anemia, bone marrow loss. ये बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर हो सकता है जो साइड इफेक्ट है। Most cancers are treated by combination of, ये बात याद रखें, most of the treated cancers are treated by combination of surgery, radiotherapy and chemotherapy. तीनों तरह की थेरेपी दी जाती है, ट्रीट करने की कोशिश की जाती है। Tumor cells have been shown to avoid detection and destruction by immune system. याद रखिएगा, tumor cells have been shown to avoid detection and destruction by immune system. हमारा इम्यून सिस्टम ही तो काम नहीं कर रहा, हमारा इम्यून सिस्टम ही काम कर ले तो हमें इतनी सारी चीज़ों की जरूरत ही नहीं है। हमारा इम्यून सिस्टम ही उन्हें मार दे तो हमारा इम्यून सिस्टम उन्हें नहीं पहचान पाता, उन्हें डिटेक्ट नहीं कर पाता, उन्हें डिस्ट्रक्ट नहीं कर पाता। इसलिए तो हमें रेडियोथेरेपी, Chemotherapy, सर्जरी ऐसे ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है। Therefore the patients are given substances called biological response modifier. इसीलिए दिया जाता है बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स मॉडिफायर। इस पॉइंट को अच्छे से याद रखें। Such as alpha interferon, ये अल्फा इंटरफेरॉन है बच्चों, alpha interferon which activate their immune system and helping destroying the tumor. मतलब हमारे इम्यून सिस्टम को बाहर से एक्टिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम ये बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स मॉडिफायर दे रहे हैं, हम हमारे इम्यून सिस्टम को मैसेज दे रहे हैं कि आपको पर्टिकुलर इस तरह की cancer tumor के अगेंस्ट अपना एक्शन देना चाहिए। जो भी रेस्पॉन्स, चाहे वो बी लिम्फोसाइट दे या टी लिम्फोसाइट दे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारे इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करने के लिए हम अल्फा इंटरफेरॉन्स दे रहे हैं। तो ये बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स मॉडिफायर्स हैं जो cancer के ट्रीटमेंट में बहुत ही, मतलब हम बात कर सकते हैं कि अगर ये चीज़ बहुत ही नॉर्मल कंडीशन में आ गई और सक्सेसफुल रही है हम जो कर रहे हैं इस तरह के प्रैक्टिकल्स, तो cancer का ईजिली ट्रीटमेंट किया जा सकेगा। एक और cancer के ट्रीटमेंट में एक कॉमन वीड जिसका नाम होता है कैथेरेंथस रोजियस, जिसको विंका रोजिया या सदाबहार भी कहा जाता है, the source of two anti cancer drugs. इससे हमें दो तरह की एंटी cancer ड्रग मिलती है, विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन, जो कैथेरेंथस रोजियस या विंका रोजिया या सदाबहार प्लांट से मिलती है, जो एक तरह का कॉमन वीड है। इनसे मिलने वाली विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन जो है Chemotherapy में यूज़ की जाती है और इनको ल्यूकेमिया, ब्लड cancer के केस में कॉमनली यूज़ किया जाता है। तो ब्लड cancer में यूज़ करने वाली ड्रग्स विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन हमें एक कॉमन वीड से मिलती है जिसको सदाबहार भी कहते हैं।
ठीक है, और बात करते हैं बच्चों, अब मैं आपको रेडियोथेरेपी का एक्शन बताता हूँ। रेडियोथेरेपी का एक्शन और उसको दो तरह से समझते हैं। देखिए, combining radiotherapy with drugs, drugs भी दे रहे हो, रेडियोथेरेपी भी दे रहे हैं। Drugs that stop cancer cells repairing their DNA, drugs ऐसी हैं जो cancer सेल्स को कभी अपना डीएनए रिपेयर करने नहीं देती। Could help make radiotherapy more effective, मतलब रेडियोथेरेपी तो देंगे ही, जो डीएनए को डैमेज करेगा और जो डीएनए डैमेज हो वो रिपेयर ना हो जाए इसलिए हम साथ में क्या देंगे, ड्रग्स देंगे। समझिएगा रेडियोथेरेपी। ये एक रेडियोथेरेपी बीम है, आप देख सकते हैं ये नॉर्मल सेल्स हैं, हेल्दी सेल्स हैं और ये cancer सेल्स हैं। हम रेडियोथेरेपी बीम को केवल cancer cell से पास करवा रहे हैं। cancer cell से पास करवाया जाएगा तो radiotherapy causes damage to cells DNA, in cancer cells के डीएनए को डैमेज कर देगा। Its cells can't repair the damage they die. जो और अगर ये सेल्स वापस से अपने डैमेज डीएनए को रिपेयर नहीं कर पाई, कौन सी सेल, ये cancer cell जिससे आप पास करवा रहे हैं किसको, रेडियोथेरेपी बीम को, और इनका डीएनए हमने क्या कर दिया, डैमेज। अगर ये वापस से इसको क्या नहीं कर पाई, रिपेयर नहीं कर पाई, क्यों नहीं कर पाएगी, क्योंकि हम ड्रग्स they रहे हैं, ऐसी ड्रग्स they रहे हैं जो cancer सेल्स के डैमेज कर हो गई है, जिनका डीएनए उसको रिपेयर ना होने दे, ऐसी ड्रग्स they रहे हैं, तो रिपेयर नहीं होने देगा। तो healthy cells have lots of way to repair DNA, उनके पास तो बहुत सारे वे हैं डीएनए को रिपेयर करने के लिए, वो तो बनाती है नॉर्मल। अगर हेल्दी सेल का तो कर दिया, लेकिन ड्रग्स जो है वो cancer सेल्स का डीएनए नहीं बनाए दे रही। लेकिन आगे क्या होगा, cancer cells rely on certain repair molecules, and आगे क्या होगा, drugs that block these molecule, बहुत सारे मॉलिक्यूल बनाती है जिससे डीएनए मॉलिक्यूल रिपेयर होता है, लेकिन हमने जो ड्रग्स दिए साथ में that block these molecule could leave the cancer cell unable to repair the damage causing them to die. उनका डीएनए रिपेयर नहीं होने देती, तो नहीं होने देती तो उस कंडीशन में वो सेल्स, cancer सेल्स मर जाती है। तो इनडायरेक्ट रूट की और डायरेक्ट रूट की अगर हम बात करें तो भाई डायरेक्ट रूट तो ये है कि सीधा ही रेडियोथेरेपी दी जाए और डैमेज कर दिया जाए radiation की हेल्प से, ठीक है। इनडायरेक्ट रूट ये होता है रेडियोथेरेपी का ही कि radiation से पहले वाटर के मॉलिक्यूल को तोड़ा जाए और वाटर के मॉलिक्यूल को तोड़ने के बाद जो फ्री रेडिकल निकले, क्या मिलेगा, फ्री रेडिकल मिलेगा, उस फ्री रेडिकल जो है वो डैमेज करे इसे। तो फ्री रेडिकल डैमेज भी करता है और सीधे ही रेडियोथेरेपी देके भी डैमेज करवा सकते हैं। तो दो तरह के मेथड है, जिन दोनों मेथड को आप यूज़ करते हुए क्या कर सकते हैं बच्चों, रेडियोथेरेपी से किसी पेशेंट को ठीक कर सकते हैं। आप इन फ्यूचर कभी ना कभी किसी पेशेंट को ठीक करेंगे रेडियोथेरेपी की हेल्प से, I hope. ठीक है, तो और बात करते हैं बच्चों, ये तो रेडियोथेरेपी हुई, Chemotherapy का भी मोड ऑफ एक्शन देखते हैं। Chemotherapy है क्या ये समझो पहले। Treatment of disease by means of chemicals, chemicals से जो ट्रीटमेंट करते हैं that have a specific toxic effect upon the disease producing microorganism और that selectively destroy cancerous tissue. मतलब माइक्रोऑर्गेनिज्म को तो मारती है Chemotherapy, मतलब कुल मिला के केमिकल्स को यूज करते हुए कैंसरस सेल्स को मार दिया जाए, इसको हम बोलते हैं Chemotherapy. रेडियोथेरेपी ने डीएनए को डैमेज किया था और साथ में ड्रग्स जो दी थी उन्होंने वापस डीएनए को रिपेयर होने नहीं दिया था और cancer सेल्स को मार दिया था।
लेकिन यहाँ क्या होता है समझिएगा, मैंने अभी आपको बोला कि विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन कीमोथेरेपिक ड्रग्स हैं। आपने एक नॉर्मल सेल डिवीजन जानते हैं, मेटाफेज स्टेज के बाद tubulin molecular stack to form mitotic spindle, mitotic spindle बनते हैं और एनाफेज आ जाती है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, ठीक है। अगर हम बात करें कोई कीमोथेरेपिक ड्रग दी जाए किसी पर्सन को जिसको cancer है, तो tubulin molecule fail to polymerize, कभी पॉलीमराइज हो ही नहीं पाते in the presence of vinca alkaloid. Vinca अगर आपने इस मेडिसिन को यूज़ किया है जो chemotherapy में दी जाती है, तो वो cancer सेल्स में कभी भी ट्यूबुलिन प्रोटीन को क्या नहीं होने देता, जुड़ने नहीं देता, ये ट्यूबुलिन प्रोटीन को मिलकर पॉलीमर नहीं बनाने देता, और जब तक पॉलीमर नहीं बनेगा तब तक स्पिंडल फाइबर्स का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो उस कंडीशन में क्या हो जाता है, dissolution of the mitotic spindle leads to cell death, cell मर जाती है। तो अगर हम बात करें कि chemotherapy में जो केमिकल्स दिए जाते हैं, जो टॉक्सिक, जो विंक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन जैसी मेडिसिन दी जाती हैं, वो माइटोसिस में मेटाफेज से एनाफेज स्टेज नहीं आने देती है। जबकि रेडियोथेरेपी में जो रेडिएशंस देते हैं वो इनडायरेक्टली भी वर्क करते हैं, डायरेक्टली भी वर्क करते हैं, और कुल मिला के डीएनए को डैमेज कर देते हैं। इस तरह से हमारी radiotherapy mode of treatment and chemotherapy mode of treatment work करता है। तो बच्चों आज हमने बहुत डिटेल में बात की है। आज हमने क्या क्या बात की है देखते हैं। आज हमने बात की कि what is cancer, cancer के बारे में बताया गया, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन क्या है, नॉर्मल सेल cancer cell में डिफरेंस बताया गया आपको, उनके साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस और क्रोमेटिन के अकॉर्डिंग, टाइप ऑफ cancer की बात की, कुछ अदर टाइप के कैंसर्स की भी बात की हमने, ब्रेन tumor क्या है इसके बारे में बात की, साथ में आपको बताया गया benign tumour और malignant tumour में कुछ डिफरेंसेस, आपको बताया गया कैसे प्रोटोंकोजीन का ओंकोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन होता है, कुछ वायरस की वजह से भी ऐसा होता है, कुछ वायरस जिसको ओंको वायरस कहते हैं उनकी वजह से भी ऐसा होता है, तो वो भी यही काम करते हैं। तो ओंको वायरस की वजह से या कार्सिनोजेंस की वजह से ये सारी चीज़ होती है। कौन कौन से कार्सिनोजेंस हैं ये बताया गया आपको। cancer के सिम्टम्स की हमने बात की, साथ में हमने बात की what is metastasis, normal blood cell और ल्यूकेमिया के केस में क्या होता है, ये पूरा कंसेप्ट आपको एक्सप्लेन किया गया। कैंसर डिटेक्शन एंड डायग्नोसिस के लिए आप कौन कौन सी MRI, CT scan, इन सब टेक्निक्स को यूज़ करते हैं, उनका क्या बेनिफिट होता है, उनसे हमें किस तरह की पिक्चर्स मिलती हैं, इसकी बात। फिर हमने बात की ट्रीटमेंट ऑफ cancer की। ट्रीटमेंट ऑफ cancer में आपको बताया गया कि cancer सेल्स जो है उनके ट्रीटमेंट के लिए रेडियोथेरेपी, Chemotherapy और सर्जरी को यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर आपको रेडियोथेरेपी कैसे एक्शन करती है ये बताया गया, और फाइनली हमने Chemotherapy कैसे एक्शन की है ये बात की। तो I think बच्चों cancer के बारे में हमने काफ़ी डिटेल में बात की है, टाइम हमें लगा इस टॉपिक में, लेकिन हमने हर एक पॉइंट को कवर किया है। और cancer के बारे में सारी बात करने के बाद क्या आप cancer से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस कर पाएंगे? अगर कर पाएंगे तो चलिए कुछ क्वेश्चंस की बात करते हैं, ठीक है। बात करते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है sarcoma is a malignancy of, sarcoma is a cancer of connective tissue, epithelial tissue का तो कार्सिनोमा होता है, ब्लड का cancer ल्यूकेमिया होता है, रेटिकुलो एंडोथेलियल टिश्यू का cancer जो है वो भी अगर हम बात करें लिम्फोमा होता है, ठीक है। लेकिन मीजोडर्मल टिश्यूज़ का cancer, क्योंकि आपको पता है कि कनेक्टिव टिश्यू जो है वो मीजोडर्मल होता है ओरिजिन में मेनली, और मीजोडर्मल टिश्यूज़ के cancer के लिए कॉमन वर्ड आता है कौन सा, सार्कोमा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है cancer is treated through a combination of, अभी थोड़ी देर पहले तो बात की, cancer का ट्रीटमेंट करना है तो सर्जरी भी करनी होगी, रेडियोथेरेपी भी लेनी होगी और इम्यूनोथेरेपी में अगर हम Chemotherapy भी लेनी होगी। Surgery and drugs, drugs and irradiation, surgery and irradiation, surgery irradiation and chemotherapy. बहुत सिंपल क्वेश्चन है बच्चों, आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है metastasis is connected with benign tumour. नहीं बच्चों, आज ही हमने बात की कि benign tumour में metastasis की प्रॉपर्टी प्रेजेंट नहीं होती। Both benign and malignant tumour नहीं। Crown gall tumour, crown gall tumour के बारे में हम बात करेंगे बायोटेक्नोलॉजी में, बताएंगे आपको। बीटी कॉटन के केस में क्राउन गॉल tumor के बारे में बात करेंगे हम, बैसिलस थुरिंजिएंसिस और भी कई केसेस में देखेंगे। और malignant tumour की अगर हम बात करें तो malignant tumour तो बिल्कुल metastasis करती है, क्योंकि malignant tumour ही तो कैंसरस tumor होती है बच्चों, तो malignant tumour metastasis की प्रॉपर्टी शो करती है। तो इसका आंसर नो डाउट क्या हो जाएगा, malignant tumour. सही बात है बच्चों। तो आज हमने cancer के बारे में बहुत डिटेल में बात की है बच्चों। I think आपको cancer सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। अगली क्लास से मेरी तबीयत भी थोड़ी ज़्यादा अच्छी ठीक हो जाएगी और हम एक अगले टॉपिक के साथ आएंगे। अभी ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ में हमें कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स की बात और करनी है, उनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। आप अच्छे से cancer के बारे में पढ़ाई कीजिए। तब तक के लिए thank you.